नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी खा MSK MP Online के इस वीडियो में इस वीडियो में आप जानेंगे कि यदि आपका विद्धुत connection रजिस्टर्ड है और यदि आपका विल आता है और यदि आपका उस विल के अंतरगत mobile number लिंक नहीं है इसके नाम पर उसके नाम की तो सरप्रतम आपको Google एक रॉम पर सेच्ट कर लेना है यहां पर आपको सेच्ट करना MP EZ CC link mobile number ओके यह आपको सेच्ट कर देना है Google या Chrome पर जैसे आप सेच्ट कर देते हैं तो यहां एक official MP EZ CC की website देखने को मिल जाती है इस पर आपको क्लिक कर देना है जैसे आप उस website पर क्लिक कर देते हैं यहां पर आपको consumer name लिख कर आजाता है यहां पर आपको डिटल्स बिल्कुल सही सही फिल कर देनी है और इसके बाग आई यहां नमबर की यहां पर आपको वेड़्च कर देना है और यहां पर आपको वाइल नमबर जिस पर आपको मेसेच चाहिए ओके और यह आपको email ID को कि यहां हम अपना consumer name इंटर कर देते हैं जैसे कि हमने consumer name यहां copy कर रखा है और consumer name के बाद यहां अपना IVR करमांग डरिच करने के बाद यहां अपना एक whatsapp नमबर देंगे हम यहां अपना दिखे वाट्सअप नंबर दे देते हैं यह हमने अपना वाट्सअप नंबर दे दिया है और यहां अपना मुवाइल नंबर दर्च कर देंगे ओके जैसे कि यहां अपना मुवाइल नंबर दर्च कर देंगे और एक हम यहां पर जीमेल आईडी जीमेल आईडी दर्च करेंगे यहा कुछ विवड़न दर्श करने के बार यहां पर एक बार चेक कर लें कि आपका नाम जो आपका बिद्धुत कनेक्शन रजिस्टर है जिनके नाम पर और आई-प्र करमांग को वाट्सप नंबर एब मुबाइल नंबर आप यहां दे सकते हैं और सब्मिट के बटन पर क्लिक कर जाता है यह आपका मुबाइल नंबर आपके बिद्धुत कनेक्शन के साथ एड़ कर दिया जाएगा ओके इसकी पुष्टी हमारे नजदी की दफ्तर एवं बिद्धुत अधिकारी इसको अप्रूब करेंगे उसके बाद आपका यह मुबाइल नंबर सक्सेस्पुली आप लिंक हो जाएगा उम्मीद करते हैं साथियों दी हुई जानकारी के अनुसार आपको यह जानकारी पूर तहार समझ में आई होगी यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेयर कमेंट जरूर करें धन्वात साथियों थैंक्यू